Hello, hi and welcome to everyone. Kamal की तरफ से सभी को नमस्कार। Indian Defence Academy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो के अंदर हम Sainik School नालंदा की जो प्रीवियस ईयर की कट ऑफ रही थी उसके बारे में डिस्कशन करेंगे और Sainik School नालंदा के बारे में एक फैक्ट मैं आपको वीडियो स्टार्ट करने से पहले बताऊंगा। Sainik School नालंदा को स्टार्ट हुए इस साल दो हज़ार इक्कीस के अंदर अट्ठारह साल कंप्लीट हो चुके हैं और नेशनल जो आपका डिफेंस एकेडमी रहता है, एन डी ए जो रहता है आपका, इसके अंदर जो फाइनल सिलेक्शन Sainik School नालंदा से ज़्यादा कैंडिडेट लेते हैं। रिटन टेस्ट तो चाहे किसी भी स्कूल का पास होता हो, पर सबसे ज़्यादा जो फाइनल सिलेक्शन है वो Sainik School नालंदा के बच्चे ही लेते हैं। यह जानकारी हमें ग्यारह नवंबर दो हज़ार बीस को एक Sainik School नालंदा के अंदर फंक्शन हुआ था, एक सेरेमनी हुई थी, उसके उसके जो पेपर कटिंग हमें प्राप्त हुई थी, वहां से ये जानकारी हम आपको दे रहे हैं। तो आज हम इस वीडियो के अंदर Sainik School की जो कट ऑफ है उसको डिस्कशन करेंगे, जो नालंदा की जो कट ऑफ पिछले साल रही थी और इस साल की जो Expected cut off है उसके बारे में भी हम डिस्कशन करेंगे। तो सिक्स क्लास के लिए जो एस सी कैटेगरी का बच्चा था वो दो सौ उनचास पर सिलेक्ट हुआ था और एस टी कैटेगरी का दो सौ इकतीस पर सिलेक्ट हुआ था। होम स्टेट जनरल का बच्चा दो सौ उन्यासी कट ऑफ पर सिलेक्ट हुआ था और अदर स्टेट जनरल का बच्चा भी दो सौ उन्यासी कट ऑफ पर ही सिलेक्ट हुआ था। होम स्टेट डिफेंस कैटेगरी का बच्चा दो सौ अट्ठावन मार्क्स पर सिलेक्ट हो गया था और अदर स्टेट डिफेंस कैटेगरी का बच्चा एक सौ उनतीस पर सिलेक्ट हो गया था। Same as it is ninth class का जो कट ऑफ है वो एस सी कैटेगरी का बच्चा दो सौ अस्सी नंबर पर और एस टी कैटेगरी का बच्चा एक सौ अट्ठावन मार्क्स पर, मतलब एक सौ अट्ठावन नंबर पर सिलेक्ट हो गया था। होम स्टेट जनरल का जो बच्चा है वो तीन सौ अट्ठतीस नंबर पर, मतलब तीन सौ अड़तीस तीन सौ अड़तीस नंबर पर सिलेक्ट यहाँ पर हो गया था। अदर स्टेट का जो बच्चा है वो दो सौ अस्सी नंबर पर सिलेक्ट हो गया था और होम स्टेट डिफेंस कैटेगरी का बच्चा तीन सौ अठारह नंबर पर सिलेक्ट हो गया था। अदर स्टेट डिफेंस कैटेगरी का बच्चा दो सौ छत्तीस नंबर पर यहाँ पर सिलेक्ट हो गया था। अगर जो मैं बात करूं कि कितने बच्चे किस कैटेगरी के अंदर किस क्लास के अंदर सिलेक्ट हुए थे, तो सिक्स क्लास की अगर जो मैं बात करता हूं तो एस सी के अंदर बारह बच्चे सिलेक्ट हुए थे, एस टी के अंदर छह बच्चे सिलेक्ट हुए थे, होम स्टेट जनरल के इकतीस बच्चे, other state general other state general के यहाँ पर पंद्रह बच्चे और अदर स्टेट डिफेंस कैटेगरी के यहाँ पर पांच बच्चे सिलेक्ट हुए थे। एस टी और एस सी कैटेगरी नाइन्थ में अगर जो मैं बात करता हूँ तो एस सी कैटेगरी के थ्री बच्चे और एस टी कैटेगरी के टू जो बच्चे सिलेक्ट हुए थे। सेम एज it is अगर जो होम स्टेट जनरल की बात करता हूं तो आठ बच्चे और अदर स्टेट जनरल के चार बच्चे यहाँ पर सिलेक्ट हुए थे। होम स्टेट डिफेंस कैटेगरी के तीन बच्चे और अदर स्टेट डिफेंस के एक बच्चा यहाँ पर सिलेक्ट हुआ था। और मैं इस बार की जो Expected cut off रहेगी, जैसा कि आप सभी को पता है कि इस बार का पेपर ना तो ज़्यादा मुश्किल आया था और ना ही ज़्यादा आसान, तो एक मॉडरेट लेवल का एग्जाम हुआ था। और इस साल जो Sainik School नालंदा की अगर जो मैं कट ऑफ की बात करूं प्रीवियस ईयर को देखते हुए, इस साल की जो कैटेगरी की जो कट ऑफ है, हर कैटेगरी की जो कट ऑफ है वो दो सौ पचास से अबव रहेगी। तो जिन बच्चों की Sainik School नालंदा के लिए जिन बच्चों के दो सौ पचास नंबर हैं वो अपने बच्चों की जो तैयारी है मेडिकल के लिए तैयार कर सकते हैं। अगर जो आपके नंबर दो सौ चालीस से दो सौ पचास भी बन रहे हैं तब भी आप अपने बच्चे की जो जो तैयारी है मेडिकल के लिए वो स्टार्ट कर सकते हैं। अब मेडिकल के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए उसके रिगार्डिंग मैं वीडियो बना चुका हूँ। अगर वो वीडियो आपने मिस कर दी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, या फिर इस वीडियो के एंड में स्क्रीन पर ही आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। आप आराम से उस वीडियो को देखिए। और मेडिकल के लिए जिन बच्चों के नंबर दो सौ चालीस से दो सौ पचास बन रहे हैं, किसी भी कैटेगरी का बच्चा है वो अपनी तैयारी को स्टार्ट कर सकता है मेडिकल के लिए। तो अभी के वीडियो में बस इतना ही। आगे भी इस तरह की वीडियोस प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं। कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, Indian Defence Academy के साथ जुड़े रहें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।